Hello guys, so how are you all? I hope you all are doing well. So ये नया अपडेट जो मैंने शुरू किया है डेली न्यू जॉब अपडेट का, उसकी ये नई सीरीज है। ओके, ये नया वीडियो होने वाला है। तो आप देख सकते हो एसबीआई की तरफ से नया अपडेट निकल के आ गया है जिसमें ह्यूज वैकेंसी है, मोर देन फाइव के प्लस वैकेंसीज हैं, यानी फाइव थाउजेंड प्लस वैकेंसीज हैं। उसकी पूरी डिटेल्स मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो उसके पहले वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो इसी टाइप की daily update and inside information के लिए। इसके बाद मैं ये भी बताऊँगा कि कुछ टाइम बाद जैसे फॉर्म फिलअप कंप्लीट हो जाएगा तो कितने number of total applications apply किए गए हैं लोगों के द्वारा स्टेट वाइज। सो उन सारी डिटेल्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो। ओके, सो ये आप देख सकते हो लास्ट डेट है, आज से ही, कल से स्टार्ट हो गया फॉर्म फिलिंग में। ओके, सात नौ दो हज़ार बाईस से सत्ताईस नौ दो हज़ार बाईस लास्ट डेट है फॉर्म फिलिंग की। ये ऑफिशियल वेबसाइट रहने वाली है जहाँ से जाके आप डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हो। ओके, ये branch wise sorry circle and state wise number of vacancy, general, OBC, ST, SC, ये सारी चीज़ें रहने वाली हैं। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ओके, और ये अगर मैं ये सारी चीज़ें बताऊंगा तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। सो मैं मेन मेन चीज़ें बस आपको इसमें बता दूंगा। उसके बाद अगर आप डिटेल्ड वीडियो की डिमांड करोगे तो वो वीडियो मैं नेक्स्ट में बना दूंगा, तो उसके लिए भी आप बाद में देख सकते हो। ओके, आप कमेंट में बता देना, मैं बिल्कुल बता दूंगा। सो नंबर ऑफ वैकेंसीज आपने देख ली। उसके बाद मैं बता देता हूँ कि जो लोग भी इस पोस्ट के लिए अप्लाई करने वाले हैं तो अगर उनके पास एक लैंग्वेज का एटलीस्ट उनको सेलेक्ट करना पड़ेगा ड्यूरिंग फॉर्म फिलअप के टाइम पे। ओके, और उसी लैंग्वेज पे उनका एग्ज़ाम हो पाएगा। ओके, सो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप देख सकते हो, क्योंकि यहाँ भी जब आप देखोगे ना तो एक लैंग्वेज आपको प्रोवाइड की गई है कि इस स्टेट के लिए ये ये लैंग्वेज अवेलेबल हैं। Then S T S C categories कौन कौन सी कैटेगरीज हैं जिनको कि रिजर्वेशन मिल सकता है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे दिखाई गई हैं। रिजर्वेशन जो है वो सभी कैंडिडेट के लिए हॉरिजेंटली प्रोवाइड किया गया है। फोर परसेंट ऑफ रिजर्वेशन जो है वो फिक्स किया गया है, जो भी पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स हैं या फिर एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट्स हैं उन सभी के लिए। ओके, फोर पॉइंट फाइव परसेंट जो भी ओबीसी वाले हैं वो अगर नॉन क्रीमी लेयर में आते हैं तभी उनको रिजर्वेशन दिया जाएगा, अदरवाइज उनको रिजर्वेशन नहीं दिया जाएगा। ये भी चीज़ यहाँ मेंशन है। अगर आपको नहीं पता creamy layer non creamy layer क्या होता है तो आप मुझे मैसेज कर देना, वो भी मैं बता दूँगा। ई डब्ल्यू एस के लिए भी यहाँ पे देख सकते हो रिजर्वेशन मेंशन किया गया है। और जो भी सर्टिफिकेट होनी चाहिए, जैसे ओबीसी के लिए सर्टिफिकेट है तो वो एक अप्रैल दो हज़ार बाईस के बाद का होना चाहिए, उसके पहले वाला वैलिड नहीं होगा। ओके, एंड ई डब्ल्यू एस के लिए भी आप देख सकते हो डेट दी गई है एप्लीकेशन के लिए। Okay, and the main candidate that the candidate who working in S B I in clerical grade are not eligible. Okay, जो लोग भी पहले से उसमें वर्क कर रहे हैं वो लोग एलिजिबल नहीं हैं। ओके, और भी कौन लोग एलिजिबल नहीं देख सकते, candidate against whom there is any adverse report regarding character और एंटीक्रेडेंट्स मोर। ओके, जिसके अगेंस्ट भी कोई भी ऑनलाइन एफआईआर या जो भी पुलिस केस वगैरह चल रहे हैं वो लोग भी एप्लीकेबल नहीं है। देन आ जाते हैं हम एज के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के लिए, तो मिनिमम एज आपकी 20 होनी चाहिए और मैक्सिमम 28 होनी चाहिए, वो भी अकॉर्डिंग कब, 1/8/2022 के अकॉर्डिंग, और मिनिमम देखोगे 2/9/1994 के अकॉर्डिंग होनी चाहिए। ओके, इस बीच में होनी चाहिए। देन आपका एज रिलैक्सेशन भी आप कैटेगरी वाइज देख सकते हो कि एस टी एस सी के लिए 5 साल, ओ बी सी के लिए 3 साल, और ये डिफरेंट चीज़ें रहने वाली है। देन मैं फॉर्म फीस आपको बता देता हूँ क्या रहने वाला है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन मैंने बता दिया, कोई भी डिग्री आपके पास हो तो आप अप्लाई कर सकते हो। ओके, देन यहाँ पे डिसेबिलिटीज़ है, ब्लाइंडनेस, अगर आपको पास चश्मा लगता है आपको तो वो भी कितने पावर का होना चाहिए, वो भी सारी चीज़ यहाँ पे मेंशन है, यहाँ पे भी आप देख सकते हो। देन मैं बता देता हूँ कौन-कौन, अ, इसमें फी-, फॉर्म फीस कितनी रहने वाली है। ओके, सो लेट्स स्टार्ट, मैं आपको फॉर्म फीस बता देता हूँ। सो ये है, देखिए आपको अप्लाई करने के लिए मैंने बता दिया डायरेक्टली जो ऊपर वेबसाइट दी है ये यहाँ पे जाके आप डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हो। जो फॉर्म फीस रहने वाली S T S C P W D और ई एस एम के लिए नील रहने वाली है, और general O B C W S के लिए सात सौ पचास रुपये फीस रहने वाली। ओके, तो फीस थोड़ा ज़्यादा ज़रूरी है, किसी भी केस में भी फीस रिफंडेबल नहीं होगी। Okay, so this is the final video. I hope सब समझ में आ गया होगा। जो भी मैंने केवल मेन मेन चीज़ें डिस्कस की है, पूरी डिटेल में डिस्कस नहीं की है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दो, और कंप्लीट वीडियो अगर डिटेल में जानना है तो एक एक पॉइंट को एक्सप्लेन कर दूंगा, जिसमें अराउंड काफ़ी टाइम लगेगा। सो उस वीडियो को अगर देखना है तो कमेंट कर दो, मैं ज़रूर से बना दूंगा डिटेल में। Okay, thank you all.